Namaskaar dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का Computer Practical Lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की video में बात करेंगे कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों हम आ गए अपने डेस्कटॉप पे और देखिए सबसे पहली ट्रिक ये है कि जैसे मान के चलिए मुझे कहा गया है यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनाइए, तो मैं राइट क्लिक करके इस तरीके से फ़ोल्डर बनाता हूँ, लेकिन ये मुझे बिना नाम का फ़ोल्डर बनाना है। तो यहाँ पे अल्ट के साथ 255 आप लिख के एंटर करेंगे तो ये एक बिना नाम का फोल्डर बन जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे इसको राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाते हैं और प्रॉपर्टी में जाने के यहाँ कस्टम में जाएंगे। कस्टम में जाने के बाद यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कस्टम वाले में, और कस्टम वाले में यहाँ इस वाले एरिया को सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। तो अप्लाई करके ओके करेंगे तो देखिए यहाँ से फोल्डर भी गायब हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये फोल्डर कुछ इस तरीके से ये गायब हो गया। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे आप अपने कीबोर्ड से F5 press करेंगे, देखिए जैसे यहाँ पे अभी मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ इस तरीके से राइट क्लिक करके, अब यहाँ जैसे आप F5 press करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से ब्लिंक करने लगेगा। आप किसी भी फोल्डर को कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। अगर आप F5 करेंगे तो ये ब्लिंक करेगा कुछ इस तरीके से, अदरवाइज़ ये आपको नहीं दिखाई देगा। चलिए अब दूसरी ट्रिक की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आप अपने यहाँ पे विंडो में जाते हैं, विंडो में जाके ऑल में जाते हैं और ऑल में जाने के बाद आप यहाँ पे इस तरीके से अपने कीबोर्ड को ढूंढते हैं। देखिए ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, इस तरीके से आप इसको ढूंढते हैं। ये काफ़ी अंदर तक जाना पड़ता है। चलिए इसको, इसका एक शॉर्टकट समझ लेते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले विंडो are करना है और इसके अंदर रन कमांड में आपको ओ एस के टाइप करना है और ओके कर देना है। तो देखिए आपका एक कीबोर्ड आ जाएगा। अब इस तरीके से आप इसमें टाइपिंग कर सकते हैं। दोस्तों ऐसी और भी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। Thanks for watching.